इस वक्त की बड़ी कवर मुख मंत्री के जन्ता दर्बार से आ रही है जहां छे फरियादी कोरोना संक्रमित पाएगा है सासाराम और रोहताज जी लेके ये फर्यादी मुख मंत्री जनता दर्बार में मुख मंत्री से मिलने पहुंचेते हैं अपनी फर्यादों को लेकर लेकिन उसके पहले ही रैपिड एंटीजन टेस्ट में ये फर्यादी पॉजिटिव पाए गया है जिसके बाद से ही मुख मंत्री के जनता दर्बार में हरकम समझ गया है मुख मंत्री ने सुबह ही वैक्सिनेशन प्रोग्राम के शुबारम के दौरान कहा था कि कोरोना बिहार में तेदी से फैल रहा है और लोगडाउन को लेकर जल्दी निर्णे लिया जाएगा बैठक भी किये जाएंगे वहीं उन्होंने कहा था कि 24 गंटे के अंदर बड़ा फैसला आ सकता है ये खबरे हमने आपको दिखाई थी लेकिन अभी जो बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है वो ये है कि मुख मंतरी नितीश कुमार के जनता दरबार में 6 फरयादी जो मुख मंतरी से मिलने पहुचे थे वो कोरोना संक्रमित पाएगा है जिसके बाद मुख मंतरी और अधिकारियों के चेहरे पर पसीने आगा और अधिकारियों के होसूड़ गया है हलाकि उनको मुख मंत्री जंता दर्बार में घुसने नहीं दिया गया घुसने से पहले ही rapid antigen test में positive आने के बाद उनको मुख मंत्री जंता दर्बार से बाहर भेज दिया गया लेकिन कोरोना संकरमन का खत्रा अभी भी बना हुआ है इसको लेकर मुख मंत्री जंता दर्बार म से मुक मंत्री से मिलने पहुंचे थे फर्यादी के तौर पर अपनी फर्याद को लेकर वो कोरोना संक्रमेत पाएगा है आगे क्या कुछ अपडेट्स होंगी वह हम आपको जरूर बताएंगे तब तक लिए बने रहे दैसजी न्यूस के साथ और देखते रहे दैसजी न्यू करते हैं और हमारी जहां तक बालबाड़ी देशबाजियों के लिए बहुत-बहुत सुख कमना है जो बालबाड़ी केंदर में लोगों ने मदद पहुचाने के काम कर रहे और हम समाद के बीच में जा करके सीख्षा के परतिव जागर काम करें बंटी जोले सन ब्रदर्स अ अनिशाबाद अपोजिट लाल मंदिर के तरफ से मेरी क्रिस्मस और नए साल की बधाई और नए साल में हमारे यहां हरे खरीद पे कुछ न कुछ उफार आप निश्चित पाएं प्लीज कम